जितने लोग यहाँ हैं दस गुना जादा अभी भी सड़कों पहे आने की कोशिस कर रहे हैं इस से देश के किसानों के अंदर एक नई उमीद जागी है जिस तरीके से किसान, मजदूर, खमेरा आज इखटा हो रहा है और 23 दिसंबर किसान दिवस ये तो आपका ही दिन पहली बार ऐसा हो रहा है कि 23 दिसंबर के इतने बड़े विशाल आयोजन में क्यूंकि बड़े-बड़े आयोजन हुए कभी मेहम में हुआ हर्याना में कई बार राजिस्थान में बड़ी-बड़ी सभाएं हुए सादाबाद में बहुत बड़ी सभा हुई थी मेरत की धर्ती में बहुत बड़ी सभा हुई थी अक्सर 23 दिसंबर को हम लोग इखटा होते थे चोद्री चरंशिंग जी को द्हांजली देते थे और आगे के रास्ते पे चर्चा किया करते थे लेकिन पहली बार ऐसा हो रहा है कि आज 23 दिसंबर का अपना विशाल आयोजन चोद्री चरंशिंग जी की करम भूमी अलिगड की इगलास इसे मिनि छपरॉली का नाम आप देते थे लेकिन आज 23 दिसंबर में पहली बार आयोजन हो रहा है जिसमें चोद्री अजी सिंग्जी हमारे बीच नहीं है चोद्री अजी सिंग्जी के साथ चलने वाले लोगों के लिए ये भावकपल होंगे मेरे लिए भी ये बहुत भावकपल है मैं तो आप से पूछने आया हूँ कि चोद्री अजी सिंग्जी को आपने इतने करीम से देखा भरपूर सयोग दिया आशिवाद दिया जिस तरीके से आप उनके साथ कदम से कदम मिला कर चला करते थे क्या आप मेरा साथ और सयोग और आशिवाद मुझे दोगे के नहीं दोगे लखनव मैं धिलेजी बैठे उन्हें भी आज यहां आना था वो नहीं आ सके लेकिन ये सब को एहसास हो गया होगा कि ज़ा हमने और उन्होंने हाथ मिलाया है ये चोद्री चरंग सिंग्जी का पुराना समिकरन लोटाने के लिए हाथ बढ़ाया है और ये तो आगे इस रास्ते पे होगा कहीं वो काम संभालेंगे कहीं मैं संभालूंगा कहीं दोनों मिलके संभालेंगे ये साजी लडाई है और आपको एक सूसना देना चाहता हूँ चुँकि आज किसान दिवस है चोद्री चरंग सिंग्जी की वे बात याद करो जो कहते थे किसानों को कि एक आख अपने खेट पे रखते हो तो दूसरी आख दिल्ली और लखनव यादि अपनी राजनिती पे रखा करो चोद्री चरंग सिंग्जी की विशाल सहमत हो तो हाथ उड़ा के बताओ सहमत हो वैसे देश का किसान देश का हर व्यक्ति उन्हें अनमोल रत्न मानता है मैं भी क्योंकि उस परिवार से आता हूँ मेरी कुछ सीमा है मैं क्या बोलू नहीं बोली दो लेकिन जिस तरीके से अखिलेश जी ने वकालत की है आज रात को लखनव में योगी बाबा को और दिल्ली में मौदी जी को नींद नहीं आने वाली इन लोगों ने चोद्री साब को सम्मान नहीं दिया इन लोगों ने सत्ता हासिल करने के लिए किसानों को तरह तरह के जूटे वादे किये थे 2017 के चुनाब में हमेशा जी आये थे और उन्होंने एक खोशना की थी कि हम किसानों के हित के लिए एक किसानों के विकास के लिए एक नया कोर्स थापित करेंगे और चोद्री चरंग सिंग सम्मान योजना बनाएंगे और जितने करोड चाहिए हजार करोड चाहिए पंद्रा सो करोड चाहिए पंद्रा हजार करोड चाहिए हम देंगे कहा है वो योगना हमें साथ ही दूर्मिन लगाकर देखिए दूर्मिन चौद्री चरंसिंगे नाम पर आपने एक योगना बनाई हो तो बताईए नहीं बनाई गई साथ दिन में नहीं साल आ जाएगा दोजार बाइस दोजार बाइस के लिए क्या बोले थे मोजी जी ने कहा था मित्रूं साथ सौल में हम किसान की आयद उगनी कर देंगे अब आ गई तो वजार बाइस किसी की आयद दुगनी हुई है क्या हमें आपको पता है किसी की आयद दुगनी नहीं लेकिन मैं आपको आखड़े बताना चाहूँगा चोदी चरन सिंग्जी के बहुत बड़ी ताकत थी दिमाग उनका अर्ष सास्त्री का था और दिल उनका किसान का था वे गाओं की भाषा बोल लेते थे समझ लेते थे और अंग्रेजी में किताब लिखिया करते थे और कई बार भाषान में वो आखड़े दिया करते थे हो सकता है कि उनके भाषान तो सुनने वाले लोगों को उनके आखड़े सारे समझ में नहीं आते हो लेकिन चोदी स्थाब अपना फर्ज मानते हैं कि गाओं में गाओं के गरिब घर में पैदा हुआ व्यक्ति भी देश के मुख्धारा में पहुचाना है तो देश के मुद करते गाओं तक पहुचाने होगे यह चोदी चरन सिंग्जी मानते हैं और उनी की तरह अगरे में काम करना है मैं आपको आखड़ा बताना चाहता हूं क्यूंकि अब तो देख रहे हैं रेडियो पे टेलीविजन में अखवारों पे पूरे पूरे अखवार पाट दिये यो कर रहे हैं कह रहे हैं कि सब किसान खुशाल हो गई किसान की आए दुगनी हो गई कि मैं आपको आखड़े बताना चाहता हूं आज देश की प्रतिव्यक्ति आउसद आए 86,669 रुपए है 86,669 रुपए प्रतिव्यक्ति देश मर की आए है और उत्तरप्रदेश की 41,022 रुपए आधे से भी कम हो आधे से भी कम हो पूर्ण की सरकार जब अफिलेज्य मुक्यमिंत्री थे 2016 और 17 में वो 5 साल आद देखेंगे तो हमारे प्रदेश की जीडीपी का प्रक्रतिदर यानि घरे लूप उत्पाद कुल घरे लूप उत्पाद जो जीडीपी कहते है और 75 साल में 2012 से लेके दो आटरा तक उत्तरप्रदेश में 6.9 प्रतिशत का प्रक्रतितर था और योगी जी बाबा जी के राज में एक दसम्लब नो रह गया एक दसम्लब नो ये सब क्यों है क्योंकि बाबा जी को कुछ अता पता नहीं है बाबा जी बैलेंस शीट नहीं पड़ सकते बाबा जी के आगे फाइल रख दी जाती होगी अधिकारी उनको जैसा समझा देते होंगे बिना फाइल को देखे पड़े वो अस्ताक्सर कर देते होंगे और ब्यान दे देते होंगे योगी जी बाइलेंस शीट नहीं पड़ सकते मैं एकनोमिस्टा सुडेंट रहा हूँ देश की विधिया हालत और उत्तपदेश की विधिया हालत योगी बाबा के राज में बेहत खराब हो चुकी है साधारण किसान परिवाद आज गुदारा नहीं कर सकता हमारे जो नौजवान यह जो नौजवालों के भीड़ आई है इन्हें नोक्री नहीं मिल रही कहीं नोक्री नहीं मिल रही और बतादू नोक्री नहीं मिलेगी तो शाधी भी नहीं होगी इन लोगों का बस चलेगा तो कुवारे रह जाओगे इनकी तरह और शादी करानी है तो नोकरी चाहिए मैं एक और आकर दे रहा हूं नोजमानों को 2012 में जो ITI का सट्टिपिकेट लेते हैं जो टेक्निकल डिप्लोमा लेकर बच्चे नोकरी हसल करने की कोशिश करते हैं 2012 में 13 परतिशत बेरोज गहा थे 13 परतिशत भी बहुत जादा होता है लेकिन वो यह आकरा 2019 में 66 परतिशत तक बढ़ गया यानि ITI में आपके पास डिप्लोमा है महेंगी डिगरी बच्चों के पास हैं लेकिन 66 परतिशत बच्चे उनके पास वोई नोकरी नहीं जीवी का कोई आधार नहीं है कितने बच्चे हमारे एंजिनेरिंग कर चुके एंबीए कर चुके और आज खेट में जाके मजबूर हैं कि खेटी करनी पढ़ रही है हमारा साधारण किसान परिवार हजारों का बिजली के मिल आता है हजारों का बिजली के मिल चुका नहीं पारों लोग बिजली के मिल चुका जा रहा है कि जो मजदूरी कर रहा होगा जो रिक्षा चलाएगा जो धकेल लेके चल रहा होगा जो रोगा वो क्या हजारों का बिजली के मिल चुका सकता है कि लेकिन योवी जी का प्रचार है योवी जी कहते हैं कि हमने कानून व्यवस्ता सुधार दी कानून व्यवस्ता सुधार दी लेकिन हालाक यह है रोजा बक्वार देखोगे तो थो इतने लूठ हुई उतनी लूठ हुई और वायरे हां हर दो घंटे में माहिला के साथ रेफ हुआ हर seems आपशी के साथ हो रहा है कि यह असलील हर्कते हो रही है कि खातरत में जो हूआ कि नहिरे म है परिवार को आपका नहीं कि आप मोजी जी कहते हैं कपड़ों से पहचान होती है मैं तो कहता हूं आमंगी पहचान कर लोग वे लोग भी गोरकपुर और लखनों में बैठे हैं, वोई लोग थे, गुंडों को बगाएंगे जोजी चरंग सिंग जी का राज याद होगा आपको मैंने तो इनकी लाठी खाई पुलिस वालों की लेकिन पुलिस वालों से मेरा कोई बैर नहीं है और अगले सोरा भी कानी पढ़ेंगी तो खाऊंगा लेकिन वर्दी पहनने वालों का ख्याल रखेंगे हम चोधरी चरंग सिंग जी उन्ने सो साट में सीवी गुपता की सरकार चल रही थी और चोधरी चरंग सिंग ग्रह मंत्री थे किस तरह का शासन उन्होंने चलाया वो ख्याल रखते थे और उन्होंने बात लोग का समर्थन दिया कि पुलिस की वर्दी पहनने वाले इंजवानों की तंखा बढ़ाई जाए जब उनको दवाब बना गया के नेता होगा विर्चल मुकदमे वापस ले लिए च्लेश अफज की साहगे इंकार कर दिया तो Стम ने मुख्यमंत्री बने पहला काम किया अपने के खिलाफ उनके खिलाफ खुद के खिलाफ जो संगीन धाराएं थी जो संगीन मुकदमें दर्ष थे योगी जी के खिलाफ दंगा भड़काने का मुकदमा दर्ष था वे मुकदमें उन्होंने खुद लोटा दिये खतम कर दिए ऐस मुख्य मंत्री क्या गुर्णों से आपको छुटका राज ला सकते हैं कि चौधी चरंशिंगी को मजबूर होना पड़ा और 1902 में मुख्य मंत्री ने उनसे त्याग पत्र मांगा और चौधी चरंशिंगी ने कुर्षी को लाच मारती है लेकिन अपने असूल को नहीं बहुत मुश्किल काम है और जो भाजपाई हैं उनके लिए तो असंभव काम है वो नहीं कर सकते हैं तो भाईयों अपनी सरकार बनाओ मैं विश्वात दिलाना चाहता हूँ इन नौजवानों को विश्वात दिलाना चाहता हूँ समय पर आपकी भरती खुलेगी समय पर आपकी भरती होगी और लोगतर ने तो एलान कर दिया है जरकार बनेगी साजी लेकिन मेरी नजर अलिगर्ड के नौजवानों पर होगी एक करोड़ प्रदेश के नौजवानों को पाक साल में नौकरी दिलानी है एक करोड़ आज 23 दिसम्बर है और अखिलेट जिसे भी मैंने बात की है वे अपना मैनेफेस्टों जारी करेंगी लेकिन एक घोषना मैं करना चाहता हूं अगले साल जब 23 दिसम्बर आएगी और लोगदल और सभा की सारी सरकार लगनव से काम कर रही होगी तो किसानों को जो प्रदान मंत्री सम्मान योगना मैं केन की सरकार 6000 देती है हम 12,000 दिलाने का काम करेंगे यही 23 दिसम्बर अगला साल यही 23 दिसम्बर को तो अगर यह दिन देखना चाहते हो तो आप आशिवाद देऊगे एगलाज की बहुत प्रसित चमचम है मिठाई एगलाज छेत्र का विधायक जताओ रखनव मैं हमारे गटबंदन के विधायक जिताओ पहुचाओ किसान और नौजवान की सरकार बनाओ और तब मैं अलिगड़ की और इगलास की चमचम खाऊंगा खेलाओगे चाह डाइबिटिस हो जाए खाऊंगा जरूँगे अब समय बहुत कम रहता है मैं आज इस अबसर पर जिन किसानों ने लंबा संगर्ष किया उनको याद करना चाहता हूं कि उनके प्रति अपनी संवेदना प्यक्त करना चाहता हूं जो साफसों से ज़्यादा किसान शाहिद हुए आज किसान घाट पे हमने हवन किया देश की संसद में जो दिस चरह सिंग जी की तस्वीर लगी है उस पे पुश्पांजली करके मैं आपके बीच आ रहा हूं और किसान घाट पे किसान आंदोलन के जो लोग सामिल थे मैं नाम नहीं लूँगा तुमकी फिर जो उनको दवाब बन जागा वे लोग वहाँ पहुचे थे हम और वह मिलके लड़ेंगे जो किसान में रोधी ताकते उनको ख़ड फैकने के लिए हमारे अलिगण में गॉंड़ा में लगातार किसान आंदोलन चलता रहा उस आंदोलन में सामिल होने वाले प्रतिय किसान को मैं देश के किसानों के तरफ से धन्यवाद देना चाहता चौदी चवन सिंग की आवाज बनके आपने पहली बार एक देश को बाते जंता पार्टी की सरकार जो चला रही है पहली बार उनको ऐसा दलाया कि अगर किसानों से लुहा लोगे तो हार जाओगे पहली बार और मैं तो कह सकता हूं मोधी जी ने तो कभी अपने घर में भी माणगी होगी मोधी जी ने नोट बंदिय के बाद भी माणगी और माफी मंगवाई हैं ये दीत आप की हैं ये खुन पसीना आपका है और आपका पूरा सम्माल हम लोग करेंगे हमारी सरकार बनेगी जो जो किसान सहीद हुए इस अंदोलन में जिस तरह सेना का जब सहीद होता है उनको सहीद का दर्जा दिया जाना चाहिए हमारी लगनों में सरकार बनेगी उन किसानों को भी हम सहीद का दर्जा देंगे और उनके परिवार को एक करोड की साहता राशी देंगे तो अंत मैं यही कहना चाहता हूं सिर्फ भंगामा करना मेरा मक्सद नहीं मेरी कोशिस है कि सूरत बदलनी चाहिए मेरे सीन्य मैं नहीं तो तेरे सीने मैं सही आग कहीं भी हो लेकिन आग जलनी चाहिए तो साथ मिलके नारा लेंगे किसान हमें दूरेटा बाइचाना चोधरी चान सिंग चोधरी अजीद सिंग ये दो दो की जोड़ी